हेलो, कैसे हैं दोस्तों आप सब? अच्छे हैं और खुश हैं कि नहीं, जल्दी से बताइए। खुश हैं ना? पढ़ाई लिखाई चल रहा है या नहीं? बिल्कुल चलना चाहिए दोस्तों। ये जो आप प्रयास कर रहे हैं, ये प्रयास को हम निरंतर करते रहें, क्योंकि हमारे सिर हमारे पास सिर्फ एक ही तो काम ही करना है दोस्तों, निरंतर प्रयास। हम निरंतर प्रयास बिना किए हुए हम अपने मुकाम पे नहीं पहुंच सकते हैं साथियों। इसीलिए मेरा आप लोगों से हाथ जोड़कर ये रिक्वेस्ट है दोस्तों कि आप लोग निरंतर प्रयास में लगे रहें। आपको सफलता जल्द ही मिलने वाली है, आपको सफलता जल्द ही मिलेगा। उसके लिए बस निरंतर प्रयास बरकरार रखें, इसी तरीके का जुनून, इसी तरीके का हौसले को बरकरार रखें। तो चलिए भाइयों, आज हमारा क्या टॉपिक है, मुख्यमंत्री। जिस तरीके से हम लोगों ने राज्यों के विधानमंडल में बात किए थे कि आज हम राज्य का विधानमंडल के जो बेसिक जो चीज़ें हैं उसको जानेंगे, और अगला जो वीडियो होगा उसमें हम चीफ मिनिस्टर के बारे में जानेंगे। तो आज ये उसी वीडियो का हम बात करने जा रहे हैं, चीफ मिनिस्टर वाला ही वीडियो का। इस वीडियो में दोस्तों हम लोग चीफ मिनिस्टर से जुड़े सारे प्रश्नों को देखेंगे, और देखेंगे नहीं दोस्तों, सीखेंगे भी। ये मेरा गारंटी है आप लोगों से कि आप लोग सीख कर जाएंगे। अगर नहीं सीखे ना तो हमारा वीडियो देखना छोड़ दीजिए। मेरा चैनल जितने बच्चे सब्सक्राइब किए हुए हैं वो सारे बच्चे अनसब्सक्राइब कर देंगे अगर आप नहीं सीखते हैं तो। लेकिन अगर आप सीखते हैं तो चैनल को हंड्रेड परसेंट शेयर करें, और नहीं सब्सक्राइब जो बच्चे किए हैं वो सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि इससे आपको फ़ायदा होने वाला है दोस्तों। सब्सक्राइब करने का कोई शुल्क, कोई चार्ज नहीं लगता है। अब बात रहा कि तो हम आपको सब्सक्राइब क्यों करेंगे, आपका चैनल प्रमोट होगा, आपका चैनल ग्रोथ होगा, इसके लिए आप सब्सक्राइब करने के लिए बोल रहे हो। ये बात बिल्कुल सही है दोस्तों। हम भी एक यूट्यूबर हैं और हमारा यूट्यूबर से कई ज़्यादा वास्ता, कई गुना ज़्यादा वास्ता हमारे स्टूडेंट लाइफ से है। हम खुद एक स्टूडेंट है और एक स्टूडेंट है जो एक स्टूडेंट को ही सपोर्ट करेगा। अगर सभी स्टूडेंट अगर एक दूसरे को सपोर्ट करना सीख गया, उस दिन हमारा जय जयकार होगी। ठीक है दोस्तों, तो चलिए, बस फर्क यही है कि कुछ लोग मेहनत कर रहे हैं, कुछ लोग मेहनत नहीं कर रहे हैं। तो हम मेहनत कर रहे हैं दोस्तों, और हमारा मेहनत का जो मेहनत आना है वो भी मिलना चाहिए।
और वो देने वाला आप हैं। हम मेहनत कर रहे हैं, आप हमें फल देंगे। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करेंगे, वही हमारा फल है। वही आप लोग बस वहीं से आशीर्वाद इसी तरीके से देते रहें अपने छोटे भाइयों को। इसके लिए मैं हमेशा आप लोगों का नतमस्तक रहूँगा दोस्तों, मैं हमेशा आपका आभारी रहूँगा और कोशिश करूँगा दोस्तों सारे टॉपिक को कम समय में क्लियर करने का। ठीक है दोस्तों, और बस कुछ भी नहीं, बस स्टार्ट करते हैं हम लोग आज के टॉपिक को, मुख्यमंत्री को। सबसे पहले दोस्तों हमने बताया था, क्या बताया था, क्या बताया था बताइए जल्दी से। हमने क्या बताया था कि कोई भी चैप्टर आप पढ़ें, सबसे पहले जाने कि उस टॉपिक में क्या-क्या पढ़ना है। हमें बेसिक चीज़ें उसका पहले जाने, उसके बाद सारे टॉपिक क्लियर करेंगे। तो बेसिक चीज़ें में कुछ जो टॉपिक होता है कि हमें ये पढ़ना होगा, जैसे मुख्यमंत्री पढ़ रहे हैं तो मुख्यमंत्री का नियुक्ति, मुख्यमंत्री का शपथ, मुख्यमंत्री का कार्यकाल, मुख्यमंत्री का जो कार्य एवं शक्तियाँ होता है उसे, तो ये सारे टॉपिक हैं। तो जब इतना बात आपको पता हो जाएगा कि ये ये पढ़ना है तो आप कम समय में उसे रेडी कर सकते हैं। तो चलिए वही काम हम आज करते हैं। देखिए दोस्तों, सीएम, सबसे पहले सीएम के चैप्टर में मुख्यमंत्री का जो हमारा पार्ट है उसमें हम लोग क्या देखेंगे। सबसे पहले हम लोग इसका टॉपिक के ऊपर गौर करते हैं। गौर फरमाइएगा, टॉपिक के ऊपर हम लोग पहले डिस्कस करते हैं। जैसे हमारा पहला टॉपिक होगा सीएम की नियुक्ति। हमारा पहला टॉपिक क्या है भाई? सीएम की नियुक्ति। उसके बाद हमारा सेकंड टॉपिक, इसमें हम लोग देखेंगे शपथ ग्रहण, सीएम का जो शपथ ग्रहण है वो। उसके बाद हम लोग देखेंगे सीएम के कार्य, सीएम के कार्य एवं शक्तियां, यानी इसका जो वर्क होता है, पावर होता है, उसको देखेंगे। ठीक है दोस्तों, तो एक टॉपिक, दो टॉपिक और तीन टॉपिक, इस तीन टॉपिक को अगर आप पढ़ लेते हैं ना, मेरा यकीन करें दोस्तों, ये तो हम अभी बोलेंगे आपको विश्वास नहीं होगा, लेकिन पहले मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखेंगे। किसी भी व्यक्ति का वीडियो को हम एक मिनट दो मिनट देखकर हम पता नहीं कर सकते हैं कि ये कैसा पढ़ा रहा है, इस व्यक्ति के क्षमता कितना है, इस व्यक्ति के पास कितना योग्यता है, क्या ये समझा सकता क्या नहीं सम, एक वीडियो देखने से नहीं होता है।
और एक वीडियो भी आप पूरा कहाँ देख रहे हैं? अगर आप एक वीडियो पूरा एक बार देखें उसके बाद अच्छा नहीं लगता, आप 100% उस चैनल को नेगलेक्ट कर दें, चाहे वो हमारा ही चैनल क्यों ना हो। लेकिन जब जो चैनल आपको फ़ायदा देता है ना दोस्तों, तो उसे सपोर्ट करिए और उसे सब्सक्राइब करिए। इससे आपका भी फ़ायदा है और साथ ही साथ हमारे जैसे टीचरों का भी फ़ायदा है। ठीक है, चलिए, आप लोग समझदार हैं, खुद समझ रहे होंगे कि हम क्या कहना चाह रहे हैं। ठीक है, चलिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सीएम की नियुक्ति। आज के टॉपिक में हम लोग मुख्यमंत्री पढ़ रहे हैं और मुख्यमंत्री में तीन बड़े-बड़े टॉपिक, एक सीएम की नियुक्ति और सेकंड है हमारा सीएम का शपथ ग्रहण। जब मुख्यमंत्री चुना जाता है, मुख्यमंत्री बन गया तो शपथ ग्रहण करता है, शपथ ग्रहण करता है तो उसके बाद वो घर जाके सो नहीं जाता, वो काम भी कुछ करता है और काम के साथ साथ अपना जो शक्ति होता है, शक्ति का भी प्रयोग करता है। ठीक है, तो इसी बात को हम लोग देखने वाले हैं। तो सबसे पहले ये तो हमने चर्चा किया था, सबसे पहले हम लोग चर्चा करेंगे सीएम की नियुक्ति में। बताए थे कि सीएम सरकार का प्रमुख होता है और वह वास्तविक कार्यपालिका का अधिकारी भी होता है। सबसे पहला हमारा पॉइंट ये है कि जो चीफ मिनिस्टर होता है ना, वो राज्य सरकार का प्रमुख होता है और साथ ही राज्य के जो कार्यपालिका होता है, राज्यों के कार्यपालिका के एक अधिकारी होते हैं, एक ऑफिसर होते हैं। कौन? मुख्यमंत्री। तो ये बात आप लोग क्या करेंगे, माइंड में नोट करेंगे। कितना हम बोर्ड पे लिखें, लिखने से ऐसा नहीं है तब लिखना पर रहे तो आपको हम किताब का नाम बता देते हैं, उस किताब को लीजिए, छाप लीजिए टोटल। क्या आपको समझ में आ जाएगा? बिल्कुल नहीं आएगा। आपको लिखना नहीं है दोस्तों, समझना है। कहाँ पे लिखना पता है? माइंड में लिखना है। अब माइंड में लिखने के बाद जब माइंड में लिखा जाए ना, तो अपने दिमाग से कॉपी में लिखना है। पहले आप क्या करेंगे कि जो भी हम बोर्ड पे लिखते हैं उसको लिखना ज़रूरी है, क्योंकि ये मेन मेन पॉइंट है। हम फालतू चीज़ों को नहीं लिखते हैं, फालतू चीज़ों को ना तो हम लिखते हैं और नहीं फालतू चीज़ों के ऊपर हम डिस्कस करते हैं। जो भी हम बातें बोलते हैं दोस्तों, शिक्षा से जुड़े हुए होता है और जो आपको 100% प्रॉफिट देने वाली बातें होती है उसी बातों को ही हम जिक्र करते हैं। चलिए, तो सीएम जो होता है वो सरकार का प्रमुख होता है और साथ ही वो वास्तविक कार्यपालिका का अधिकारी भी होता है। ठीक है, अब राज्य में सीएम का पद और केंद्र में पीएम का पद दोनों बराबर होता है, यानी सीएम बराबर पीएम, सीएम बराबर पीएम। अब सीएम का मतलब चीफ मिनिस्टर, पीएम का मतलब प्राइम मिनिस्टर। मुख्यमंत्री केंद्र स्तर पे जिस तरीके से प्रधानमंत्री का जितना वैल्यू, जितना पावर होता है, उसी प्रकार से राज्यों में सीएम यानी मुख्यमंत्री को भी पावर अर्थात वैल्यू दिया गया है। तो क्वेश्चन आता है आपको, इससे क्वेश्चन आएगा कि प्रधान पर, केंद्र स्तर के प्रधानमंत्री की तुलना राज्यों के कौन से मंत्री से किया जाता है? ऑप्शन रहेगा राज्यपाल, मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, विधानसभा, इस तरीके से रहेगा। आपको ऑप्शन में क्या मानना? सीएम। सीएम और पीएम दोनों बराबर है और राज्यपाल और राष्ट्रपति दोनों बराबर है। अंडरस्टैंड दोस्तों? चलिए अब देखिए अनुच्छेद एक सौ अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के अनुसार कहा गया है कि सीएम की नियुक्ति राज्यपाल करेगा। अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के बारे में हम लोग इसके पहले वाले वीडियो में भी जिक्र कर चुके हैं कि मुख्यमंत्री का नियुक्ति कौन करता है, तो राज्यपाल करेगा। तो अब बात रहा कि तो राज्यपाल किसी भी व्यक्ति को मुख्यमंत्री चुन लेगा, यानी मुख्यमंत्री चुनने के लिए क्या राज्यपाल स्वतंत्र है? तो ऐसा कुछ भी नहीं है। समानता जनरली जो होते हैं वो मुख्यमंत्री वही बनते हैं जो विधानसभा के जो चुनाव में जिस प्रत्याशी को, जिस राजनीतिक दल को स्पष्ट बहुमत प्राप्त होता है, उसी राजनीतिक दल के नेता को सीएम बना दिया जाता है। ठीक है, इस बात को हम लोग आगे समझेंगे, टेंशन नहीं ले, अगर समझ में नहीं आया तो हम समझाते हैं इसको फिर से। सीएम की नियुक्ति राज्यपाल करेगा, परंतु इसका तात्पर्य यह बिल्कुल भी नहीं है कि राज्यपाल किसी भी किसी भी व्यक्ति को सीएम नियुक्त करने के लिए स्वतंत्र है। हमने बताया था कि राज्यपाल स्वतंत्र नहीं है कि जिसको मन होगा उसका उसको सीएम बना देगा। क्या होता है, साधारणतः राज्य विधानसभा में जिस प्रत्याशी को स्पष्ट बहुमत प्राप्त होता है ना, उसी प्रत्याशी के नेता को क्या बना दिया जाता है, हमारे राज्यों का चीफ मिनिस्टर बना दिया जाता है। अर्थात विधानसभा में जिस व्यक्ति को, जिस राजनीतिक दल को ज़्यादा वोट आएगा, उस राजनीतिक दल के नेता को बना दिया जाएगा क्या, सीएम। तो ये था सीएम की नियुक्ति से संबंधी। सीएम से नियुक्ति से संबंधी बातें में हमने क्या देखा कि जो राज्यों में जो सरकार का प्रमुख होता है वो चीफ मिनिस्टर होता है, और साथ ही मुख्यमंत्री जो हमारे राज्य का कार्यपालिका है, राज्यों की कार्यपालिका का क्या होता है, एक अधिकारी भी होता है। फिर हमने सेकंड पॉइंट डिस्कस किया था कि मुख्यमंत्री जो केंद्र राज, जो राज्य में मुख्यमंत्री है वो केंद्र में प्रधानमंत्री के बराबर है, यानी पीएम की तुलना सीएम से की जाती है और राज्यपाल की तुलना राष्ट्रपति से की जाती है। उसके बाद हमने बताया अनुच्छेद एक सौ चौंसठ, मुख्यमंत्री की नियुक्ति से संबंधी बातें एक सौ चौंसठ में कहा गया है, और इसके अकॉर्डिंग ये कहा गया है कि जो मुख्यमंत्री होगा वो साधारणतः मुख्यमंत्री की नियुक्ति तो राज्यपाल करता ही है, लेकिन अब इसका मतलब ये नहीं है कि राज्यपाल किसी भी व्यक्ति को मुख्यमंत्री नियुक्त कर देगा, इसके लिए कुछ शर्त है। अर्थात हम कह सकते हैं कि मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री का नियुक्ति राज्यपाल करता है, लेकिन राज्यपाल स्वतंत्र रूप से किसी व्यक्ति को क्या मुख्यमंत्री नियुक्त नहीं करता। वो स्वतंत्र नहीं है कि जिसको मन जिसको बना देगा। अब तो किसको बनाएगा? तो साधारणतः यानी जनरली जो बातें होती है उसमें क्या होता है कि जिस राजनीतिक दल को विधानसभा में स्पष्ट बहुमत प्राप्त हो जाता है उसी राजनीतिक दल के नेता को क्या बना दिया जाता है? Chief minister. आ गई बात समझ में? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये था हमारा टॉपिक सीएम की नियुक्ति। अब हम लोग देखेंगे, अभी हमने क्या देखा, सीएम की नियुक्ति। अब हम लोग देखते हैं सीएम शपथ ग्रहण कैसे करता है वो। राज्यपाल ही सीएम को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाता है। हमने पहले भी इसके बारे में जिक्र किए हैं कि जब कोई राज्य में मुख्यमंत्री बनता है ना, तो वो मुख्यमंत्री पद ग्रहण करने से पहले राज्यपाल के समक्ष दो प्रकार की शपथ लेता है। कितने प्रकार का? दो प्रकार का। एक तो पद का और दूसरा गोपनीयता का। पद में क्या होता है कि वो कहता है कि हम अपने पद की कर्तव्यों को पालन करूंगा, ठीक है, इस तरीके का वो शपथ लेता है। तो राज्यपाल ही किसको शपथ दिलाता है? मुख्यमंत्री को शपथ राज्यपाल दिलाता है, जबकि राज्यपाल को शपथ राष्ट्रपति दिलाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए अब किसी मामले में यदि किसी भी दल को विधानसभा में स्पष्ट बहुमत नहीं आया, जैसे हमने ऊपर में बताया ना कि मुख्यमंत्री उसे ही चुना जाता है जिसको विधानसभा के चुनाव में स्पष्ट बहुमत आया। स्पष्ट बहुमत कहने का मतलब वो कुछ सीमित होता है कि इतना वोट आएगा तब आप जीत सकते हैं, और उतना से ज़्यादा जिसको आएगा वो जीतेगा, लेकिन कम से कम आपको इतना वोट आना चाहिए। ठीक है, अगर इतना से ज़्यादा आ गया तो ठीक है, इतना से कम आएगा तो आप हार गए, फिर दूसरा व्यक्ति को अगर ज़्यादा आ गया तो वो जीतेगा। तो जिस पर जिस राजनीतिक दल के नेता को स्पष्ट बहुमत आएगा उसको बनाया जाएगा। लेकिन किस कई बार ऐसा होता है कि किसी भी राजनीतिक दल के नेता को स्पष्ट बहुमत नहीं प्राप्त हुआ, तो क्या ऐसे में हमारे राज्यों में मुख्यमंत्री नहीं बनेगा? बनेगा, लेकिन कब? तो ऐसे स्थिति में राज्यपाल आपके अपने विवेकाधीन विचारों का प्रयोग करता है और वो या तो गठबंधन का सरकार बनाता है, यानी गठबंधन दो दलों को मिला के सरकार को निर्माण करता है, या फिर जो बड़े राजनीतिक दल होता है ना उसको बना दिया जाता है। बड़े राजनीतिक दल कहने का मतलब क्या कि जिसको जा, सबसे ज़्यादा वोट प्राप्त हुआ, जिसको जा, सबसे ज़्यादा मत प्राप्त हुआ उसको बना दिया जाता है। लेकिन बना दिया जाता है ऐसा ही छोड़ नहीं दिया जाता। बनाने के बाद उसको कहता है, उसको राज्यपाल एक निश्चित समय देता है और कहता है कि तुम इस निश्चित समय में सदन के इस निश्चित समय में तुम सदन में अपना स्पष्ट बहुमत का विश्वास मत प्राप्त कर लो, यानी स्पष्ट मत प्राप्त कर लो, यानी जितना वोट चाहिए उतना प्राप्त कर लो। फॉर एग्जाम्पल हम लोग समझते हैं, जैसे मुख्यमंत्री बनने के लिए मान लिया कि 40 वोट लाना है, और 40 वोट किसी भी राजनीतिक दल को नहीं आया, लेकिन सबसे ज़्यादा एक व्यक्ति का वोट आया 36, बाकी सब जितना मतलब नेता था सभी को और 36 से कम ही आया। तो सर राज्यपाल क्या करता है कि जिसको ज़्यादा वोट आता है उसको बना देता है, या फिर जो गठबंधन करा के बना देता है। लेकिन मान लिया कि यहाँ पे जिसको ज़्यादा वोट आया उसको सरकार बनाया, यानी 36 वोट वाले को, तो 36 वोट वाले को मुख्यमंत्री बना दिया गया। तो राज्यपाल है जो इसको एक निश्चित अवधि देता है, तो मान लिया कि दिया छः महीना, इसको बोलता है कि छः महीने के अंदर में तुमको सदन में अपना ये जो 36 से जो वोट 40 था, 36 से 40 कर लेना होगा। अगर कर लेता है तब ठीक है, और नहीं तो हम तुझे बर्खास्त भी कर सकते हैं, गठबंधन का सरकार कर देंगे फिर, ठीक है। तो ये रूल होता है, समझ गए होंगे। चलिए, अगर कुछ भी समझ में नहीं आया ना दोस्तों, बेहिचक पूछना है, कमेंट में आप लोग पूछेंगे तभी तो हम बता पाएंगे, ठीक है। चलिए ये हो गया। अब उसके बाद क्या करता है, इस स्थिति में तो ये तो हो गया, हम लोगों ने देख लिया क्या कि स्पष्ट बहुमत तो उसको प्राप्त करना पड़ता है। अब आता है ना सीएम के कार्य एवं शक्तियां। हमारा दो टॉपिक समाप्त, सीएम की नियुक्ति, सीएम का शपथ ग्रहण। अब आता है सीएम के कार्य एवं शक्तियां। तो सीएम का जो कार्य एवं शक्तियां है ना दोस्तों, इसको तीन भागों में बांटा गया है। पहला जो काम होगा, पहला जो काम एवं शक्ति है वो है मंत्री परिषद के संबंध में। मंत्री परिषद के संबंध में। और सेकंड जो है वो है राज्यपाल के संबंध में। और जो थर्ड है दोस्तों वो है राज्य विधान मंडल के संबंध में। राज्य विधान मंडल के संबंध में। ये इस प्रकार का है, आपको समझना है बस, ठीक है। आपको क्या करना है भाई, समझना है भाई। और समझ में नहीं आया ना भाई, आपको पूछना भी है, ठीक है। समझना ही सिर्फ नहीं है, अगर समझ में नहीं आया तो पूछना भी है। अपने छोटे भाई से पूछने में किसी भी प्रकार का आपको हेजिटेशन नहीं होनी चाहिए। हेजिटेशन होता क्या है हमारे स्टूडेंट लाइफ में? नो हेजिटेशन। हम खाने में हेजिटेशन दिखाएंगे, खराब कपड़े पहनने में, जैसे समानता जो मिडिल क्लास के बच्चे होते हैं, जैसे हम लोग हैं, हम लोग कहीं पे भी जाते हैं जैसे पार्टी फंक्शन में, तो हम लोग अपने ड्रेस को दूसरे के ड्रेस से तुलना करते हैं और अपने आप में दुखी महसूस करते हैं कि हमारे पास भी खास ऐसा ड्रेस होता, यानी शर्मिंदगी मुझे महसूस होता है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए।
अब खाने में जैसे अब कोई रोटी खा रहा, हमें चावल खाने का मन है, लेकिन फिर भी सभी को देखकर हम भी रोटी खा रहे हैं कि नहीं वो रोटी खा रहा तो हमें भी रोटी खाना चाहिए, नहीं तो अगर हम चावल खाएंगे तो वो बोलेगा भुच्चड़ देहाती है। ऐसा कुछ भी नहीं है, उससे आपकी और तारीफ होगा। आपको एक अलग पहचान बनाना, आपका हर सोच, आपका हर काम, आपका हर एक तरीका, ड्रेस पहनने का तरीका, बोलने का तरीका, काम करने का तरीका, सभी तरीका सभी व्यक्तियों से अलग होगा। क्यों? क्योंकि आपका सोच सभी से अलग है। तो जब आपका सोच सभी से अलग है तो आपको सभी से हटकर काम भी करना पड़ेगा, क्योंकि एक पहचान वही बनाता है व्यक्ति, अपना पहचान खुद वही बनाता है जो सभी से हटके काम करता है। वरना सभी के जैसा हम भी काम कर रहे हैं तो कैसे पहचान बनेगा? हम कैसे सलमान खान को पहचानते हैं, अजय देवगन को कैसे पहचानते हैं? क्योंकि वो सब, अ, सभी से हटके काम करता है। क्या करता है काम? एक्टिंग करता है, फिल्म बनाता है, हम लोग को एंटरटेनमेंट कराता है, ठीक है। तो वो सब रियल हीरो नहीं है दोस्तों। रियल हीरो तो हम और आप हैं। रियल हीरो तो हम और आप हैं। मूवी में हीरो को कहानी लिखा जाता है, कहानी के आधार पे उसको एक्टिंग करना होता है गम और दुख का। लेकिन हमारे जो प्रैक्टिकल लाइफ है दोस्तों, स्टूडेंट लाइफ है, स्टूडेंट लाइफ में हम लोग, अ, फिल्म में होने वाले ज़्यादा, अ, फिल्म में होने वाले जो घटनाएं हैं उससे ज़्यादा गंभीर घटनाएं से हम लोग हर दिन परिचित होते हैं, उससे ज़्यादा हम लोगों को दुख प्राप्त होता है हर दिन डेली लाइफ में। तो असली हीरो तो हम लोग हैं। वो लोग जितना मेहनत नहीं करते हैं उससे के सौ गुना ज़्यादा मेहनत तो हम लोग कर रहे हैं, हमारे किसान भाई कर रहे हैं। तो असली हीरो तो वो है, हमारे मजदूर भाई असली हीरो है। लेकिन हम लोग क्या कर रहे हैं, उसके मूवी को देखकर हम क्या कर रहे हैं, उसको बढ़ावा दे रहे हैं ऐसे चीज़ों को। हम ये नहीं बोल रहे मूवी देखना खराब है, मूवी आप देखें, लेकिन आपको दर्जा देना चाहिए किसको, सही व्यक्ति को, हमारा ये कहना है। अब ऐसा नहीं है कि, आ, कोई मजदूर है तो उसका कोई दर्जा नहीं, उसको कोई वैल्यू नहीं है, कोई गरीब बच्चा है तो उसको पढ़ने का अलाउ, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको ऐसे लोगों को ही सहायता करना है, क्योंकि अमीर लोगों से तो हर कोई जुड़ता है दोस्तों, लेकिन एक सड़क पे लेटा हुआ एक गरीब व्यक्ति से कोई उसके पास जाने से भी डरता है कि अरे इससे बीमारी फैल जा फैल जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों, आपको लगे कि हम इसको सहायता कर सकते हैं तो आप उसे सहायता ज़रूर करें, क्योंकि आपको एक अलग सोच है, आपको एक अलग पोस्ट पे जाना है, आपको एक अलग व्यक्ति बन के हमारे देश के जो कर्तव्य है उसको निभाना है। ठीक है दोस्तों, चलिए तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि सीएम के कार्य एवं शक्तियां में क्या-क्या आता है। तो सबसे पहला हमारा टॉपिक है मंत्रिपरिषद के संबंध में सीएम के कार्य एवं शक्तियां, राज्यपाल के संबंध में सीएम के कार्य एवं शक्तियां, राज्य विधानमंडल के संबंध में सीएम के कार्य एवं शक्तियां। सबसे पहले हम लोग देखते हैं मंत्रिपरिषद के संबंध में क्या-क्या काम एवं शक्तियां दिया गया। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे कि राज्यपाल मंत्री केवल उन्हीं व्यक्तियों को चुनता है राज्यपाल मंत्री केवल उन्हीं व्यक्तियों को चुनता है जिनकी सिफारिश मुख्यमंत्री ने किया हो। अर्थात के अरे बताया गया था ना कि जब कोई राज्य में मुख्यमंत्री बन जाता है तो राज्यपाल उससे एक सूची मांगता है और उस सूची में मुख्यमंत्री क्या करता है, अपने मंत्री का नाम, कौन व्यक्ति कौन मंत्री बना, तो फलाना कुमार ये मंत्री बना, फलाना कुमार ये मंत्री बना, तो उस उस मंत्री का नाम और उसके विभाग का नाम का एक लिस्ट बना के राज्यपाल को देता है। तो जाहिर सी बात है जिसको मुख्यमंत्री लिस्ट बना के देगा वही व्यक्ति मंत्री बनेगा। तो ये राज ये राष्ट्र मुख्यमंत्री को एक शक्ति है कि हम जिसको मंत्री बनाना चाहेंगे वही बनेगा। ठीक है, तो ये एक काम भी है मुख्यमंत्री का और एक शक्ति भी है। ठीक है, चलिए, तो मंत्री परिषद के संबंध में सबसे पहला पॉइंट हमारा था कि राज्यपाल केवल उन व्यक्तियों को ही मंत्री नियुक्त करता है जिनकी सिफारिश सीएम ने की है। ठीक है, चलिए उसके बाद पहला पॉइंट तो ये हो गया। सेकंड हमारा पॉइंट है कि सीएम अपने मंत्रियों के विभागों का वितरण करता है और फेरबदल भी करता है। मुख्यमंत्री जो होता है वो अपने मंत्रियों का विभाग, यानी सभी मंत्रियों को अपना अपना विभाग सौंपता है कि आनंद किशोर जी आप शिक्षा विभाग को देखेंगे, फिर जो नंद किशोर यादव जी आप सड़क परिवहन को आप देखेंगे, यानी सड़क परिवहन जो विभाग होता है उसको आप देखेंगे। उसी तरीके से कोई स्वास्थ्य मंत्री होगा, मंगल पांडे या जो भी हो, मत पता नहीं है लेकिन पता होना चाहिए, लेकिन कोई बात नहीं है, ये करेंट अफेयर्स है, हम लोग पता कर लेंगे। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि अलग-अलग मंत्रियों का अलग-अलग विभाग होता है, तो मुख्यमंत्री को ये शक्ति होता है और ये काम भी होता है कि वो अपने मंत्रियों का जो वितरण है वो वितरण कर सकता है, विभागों का वितरण कर सकता है और साथ ही फेरबदल। फेरबदल कहने का मतलब अब ऐसा नहीं है कि एक बार शिक्षा मंत्री जो बन गया वो हर बार शिक्षा मंत्री रहेगा, ऐसा नहीं है। हो सकता है दूसरे बार जो शिक्षा मंत्री था उसको स्वास्थ्य मंत्री बना दिया जाए और जो स्वास्थ्य मंत्री था उसको शिक्षा मंत्री बना दिया जाए, ऐसा भी होता है। तो इसको बोलते हैं फेरबदल। ठीक है दोस्तों, चलिए उसके बाद मतभेद होने पर वह किसी भी मंत्री को तक त्याग पत्र देने के लिए कह सकता है। अब यानी कि अगर मंत्रियों में कोई मतभेद हो गया, आपसी मनमुटाव हो गया या फिर कोई विवाद उत्पन्न हो गया, तो ऐसी स्थिति में क्या करता है मुख्यमंत्री उस मंत्री को त्याग पत्र देने के लिए कहता है और अगर नहीं मानता है तो क्या करता है मुख्यमंत्री राज्यपाल के पास सिफारिश देता है, राज्यपाल से ये परामर्श करता है कि इस व्यक्ति को हटा दिया जाए। उसके बाद राज्यपाल से कह के उसको बर्खास्त कर करवा दिया जाता है। तो ये शक्ति किसके पास है? सीएम के पास है। ठीक है, उसके बाद सीएम जो होता है ना वो मंत्री परिषद और मंत्रिमंडल दोनों की बैठक करता है। अर्थात हम कह सकते हैं कि एक मुख्यमंत्री मंत्री परिषद का भी अध्यक्ष होता है और मंत्रिमंडल का भी अध्यक्ष होता है। तो क्वेश्चन आता है कि मुख्यमंत्री किस किस चीज़ का अध्यक्ष होता है, तो मंत्री परिषद का और मंत्रिमंडल का। लेकिन एक चीज़ का और का होता है, जो योजना बोर्ड होता है ना, राज्य योजना बोर्ड होता है, राज्य योजना बोर्ड का भी अध्यक्ष होता है मुख्यमंत्री सीएम।
और कोई भी योजना राज्य में बनेगा तो वो सीएम के सिफारिश पे बनेगा, उसका अध्यक्षता सीएम निभाती है। तो मुख्यमंत्री मुख्य रूप से तीन प्रकार के अध्यक्ष होता है, एक तो मंत्री परिषद का, दूसरा मंत्रिमंडल का और तीसरा राज्यों का जो योजना बोर्ड होता है उसका भी होता है। तो ये पॉइंट आप लोग नोट करेंगे, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद अगर हमने तो ये बताया कि मंत्री परिषद और मंत्रिमंडल की अध्यक्षता है जो कौन करता है, सीएम करता है। लेकिन मान लिया किसी कारण बस सीएम अनुपस्थित तो ये हो गया, यानी एब्सेंट हो गए, तो ऐसे स्थिति में उनकी अध्यक्षता कौन करेगा, मंत्री परिषद और मंत्रिमंडल का। तो जो वरिष्ठ मंत्री होता है ना, वरिष्ठ मंत्री उनकी अध्यक्षता करता है। तो उम्मीद है कि ये सारी बात आप लोग समझ रहे होंगे, ठीक है। उसके बाद मुख्यमंत्री का ये काम होता है कि सभी मंत्रियों के कार्यों में सहायता देना। मुख्यमंत्री सभी मंत्रियों के कार्यों में सहायता देता है, निर्देश देता है, मार्गदर्शन देता है और साथ ही नियंत्रण भी रखने का काम होता है मुख्यमंत्री का। यानी कौन मंत्री की, कौन से मंत्री को क्या सहायता चाहिए तो उसको ये सहायता भी देता है, हेल्प भी करता है। और किसी को अगर मान लिया अपने विभाग को संभालने नहीं आ रहा तो उसको वो निर्देश भी देता है, मार्गदर्शन भी देता है, यानी उसको मोटिवेट भी करता है कि आप ऐसे काम करें, यहाँ पे ये व्यवस्था कीजिए, यहाँ पे ये व्यवस्था कीजिए, ये। उसके बाद नियंत्रण भी करता है। नियंत्रण मतलब क्या होता है, रख रखाव। कहने का मतलब है उसका सुरक्षा भी करते हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि कौन सा मंत्री ठीक से काम कर रहा है या नहीं, अगर नहीं कर रहा तो ऐसे में मंत्री को बर्खास्त कर सकता है सीएम, ठीक है। तो ये सारे काम होता है मुख्यमंत्री का। उसके बाद सीएम है जो राज्य मंत्री परिषद का प्रमुख होता है। सीएम है जो क्या होता है, हमारे राज्यों का जो मंत्री परिषद, राज्य मंत्री परिषद बोलना अति आवश्यक है, क्योंकि मंत्री परिषद दो स्तर का, एक केंद्र स्तर का, एक राज्य स्तर का। तो सिर्फ अगर हम मंत्री परिषद बोल रहे हैं तो ऐसे में गलत है, क्योंकि आप किस मंत्री परिषद का बात कर रहे हैं ये तो आपने जिक्र किया ही नहीं। लेकिन जब राज्य मंत्री परिषद बोल रहे हैं या फिर जो केंद्रीय मंत्री परिषद बोल रहे हैं तो इससे लोगों का पता चल जाएगा कि ओ केंद्र मंत्री परिषद, राज्य मंत्री परिषद, ऐसे, ठीक है। तो सीएम क्या होता है कि राज्य मंत्री परिषद का प्रमुख होता है। तो ऐसे स्थिति में अगर भगवान न करे सीएम का अगर मृत्यु हो जाता है या फिर सीएम अपना त्याग पत्र दे देता है, तो ऐसे स्थिति में क्या होता है, मंत्री परिषद जो संस्था होती है वो विघटित हो जाती है, भंग हो जाती है, ठीक है। तो क्वेश्चन आ सकता है कि मंत्री परिषद कब विघटित होगी, तो या तो सीएम का मृत्यु हो जाता है तो, या फिर त्याग पत्र दे देता है तो। यानी कह सकते हैं कि अगर सीएम चाहे तो वो अपना त्याग पत्र दे के वो अपने मंत्री परिषद को हटा सकता है। यानी एक बार जब कोई सीएम चुना गया, अर्थात कह सकते हैं अभी वर्तमान में बिहार का मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी हैं, अगर श्री नीतीश कुमार जी त्याग पत्र दे दिए तो श्री नीतीश कुमार जी ने जितने भी बिहार में मंत्रियों का चयन किए थे वो सारे मंत्री हट जाएंगे और जो नए मंत्री, जो नए मुख्यमंत्री आएंगे वो मुख्यमंत्री अपने लोगों को अन्य मंत्रियों के काम पे लगाएंगे। समझ गए होंगे।
चलिए, तो ये था मंत्री परिषद के संबंध में, तो इसको भी हम लोगों ने खत्म किया। अब उसके बाद आता है राज्यपाल के संबंध में भी इनको कुछ कार्य और शक्ति दिया गया है। देखिए, जैसे सीएम राज्यपाल और मंत्री परिषद के बीच के संवाद की एक कड़ियाँ होती है, यानी मुख्यमंत्री के द्वारा ही राज्यपाल और मंत्री परिषद एक दूसरे से बात करती है, अन्यथा मंत्री परिषद को राज्यपाल ऐसे डायरेक्ट नहीं बात कर सकते हैं, डायरेक्ट नहीं जान सकते हैं। वो सीएम के द्वारा ही राज्यपाल है जो मंत्री परिषद से मिलते हैं और मंत्री परिषद राज्यपाल से मिलते हैं। तो कह सकते हैं कि राज्यपाल और मंत्री परिषद के बीच में संवाद कराने का यानी बातचीत कराने का रिलेशन, रिलेशन जोड़ने की एक रास्ता होती है सीएम, एक कड़ी होती है, ठीक है, एक सीढ़ी होती है। उसके बाद सीएम का यह कर्तव्य है कि वह राज्य के प्रशासन और विधान से संबंधित विषयों पर नियंत्रित नियंत विषयों पर मंत्री परिषद द्वारा जो दिए गए जो लिए गए जो निर्णय है उसको सूचना अवश्य दें। यानी राज्यपाल को सूचना देने का भी काम होता है मुख्यमंत्री को। मुख्यमंत्री क्या सूचना देगा कि हमारे देश में कौन सा प्रशासन चल रहा है, कौन सा नियम चल रहा है, कौन सा योजना बनाया जा रहा है, इसके बारे में जो हमारे मंत्री परिषद है उनके लोगों का क्या कहना है, मंत्री परिषद का क्या निर्णय है, ये सभी चीज़ों के बारे में सूचना राज्यपाल को देता है कौन? मुख्यमंत्री। तो क्वेश्चन आता है कि राज्यपाल को सूचना देने का काम होता है किसको? तो मुख्यमंत्री को। मुख्यमंत्री राज्यपाल को सूचना देता है। उसके बाद सीएम है जो राज्य के महत्वपूर्ण अधिकारियों जैसे सीएम है जो हमारे राज्यों का जो महाधिवक्ता होते हैं उसको, फिर राज्य लोक सेवा आयोग यानी महाधिवक्ता, महाधिवक्ता, उसके बाद राज्य लोक राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों को, ठीक है, उसके बाद राज्य चुनाव आयुक्त, इन सभी व्यक्तियों को राज्यपाल को चुनने में परामर्श देता है। यानी कि ये राज्यों में महाधिवक्ता, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों और राज्य चुनाव आयुक्त का नियुक्ति कौन करता है? ये चुनाव कौन करता है, नियुक्ति कौन करता है? तो इसका नियुक्ति राज्यपाल करता है, लेकिन उसमें परामर्श देता है, सहायता देता है मुख्यमंत्री, ठीक है। तो मुख्यमंत्री के सहायता से ही इन सदस्यों को चयन किया जाता है राज्यों में। अब यहाँ पे राज्य लोक महाधिवक्ता क्या होता है? तो महाधिवक्ता जो कानून के बारे में बहुत कुछ जानता है, कानून का जो प्रोधा होते हैं उसको बोलते हैं महाधिवक्ता। इसका, इसको महान्यायवादी भी कहते हैं, ठीक है, महान्यायवाद। राज्य लोक सेवा आयोग, जैसे बिहार की राज्य लोक सेवा आयोग की बात करें तो बीपीएससी, बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन। उसी तरीके से हर स्टेट का एक अपना राज्य लोक सेवा आयोग होता है, क्योंकि नाम ही है राज्य लोक सेवा आयोग। तो ये जो लोक सेवा आयोग है वो हर राज्य में होता है, ठीक है। तो इस लोक सेवा आयोग के जो अध्यक्ष होता है वो और सदस्यों का भी नियुक्ति कराने में नियुक्ति करता राज्यपाल और उसमें सहायता देता मुख्यमंत्री। उसके बाद राज्य चुनाव आयोग, चुनाव आयोग दो स्तर का होता है। राज्य, राज्यों के अंदर कोई भी चुनाव होता है, जैसे अभी विधानसभा का चुनाव हो रहा है तो कौन करा रहा है, तो राज्य का जो चुनाव आयुक्त है, आयुक्त मतलब आयोग भी बोल सकते हैं, इलेक्शन कमीशन जिसको बोलते हैं, चुनाव आयोग जिसको बोलते हैं। तो चुनाव आयोग के द्वारा राज्य, राज्यों में भी अभी चुनाव हो रहा है विधानसभा का। लेकिन जब लोकसभा राज्यसभा का चुनाव होता है तो ऐसे में केंद्र स्तर का जो चुनाव आयोग होता है ना, वो उसमें काम करता है, ठीक है, ये समझ गए। अब फाइनल है हमारा राज्य विधानमंडल के संबंध में। तो हमने इसको भी देखा, राज्यपाल के संबंध में भी देखा कि क्या-क्या काम होता है, क्या-क्या शक्तियाँ होता है। उसके बाद हम लोग देखते हैं राज्य विधानमंडल के संबंध में क्या-क्या काम दिया गया। तो सीएम है जो राज्यपाल को विधानमंडल का सत्र को आहूत, सत्र को आहूत और सत्रावसान करने का क्या देता है दोस्तों, सलाह देता है। यानी सीएम है जो राज्यपाल को सत्र आहूत, गौर कीजिएगा, ये, ये हम बात लिख रहे हैं तो ऐसा ही नहीं लिख रहे, सत्र आहूत और एक होता है सत्रावसान। ये पॉलिटिक्स का लैंग्वेज है तो आपको हो सकता है नहीं पता होगा। सत्र का मतलब होता है सेशन, सेशन। जैसे कोई बच्चा अभी 2020 में इंटर में एडमिशन कराया तो उसका सेशन दो, इंटर दो साल का होता है तो उसका सेशन क्या होगा, 20 से 22, 2020 से 22, क्योंकि 20 में उसने शुरुआत किया और 2022 में क्या हो जाएगा, वो इंटर क्रॉस कर जाएगा यानी समाप्त हो जाएगा। तो सेशन, सत्र का मतलब होता है सेशन, आहूत का मतलब होता है सेशन को प्रारंभ, यानी आहूत मतलब होता है शुरुआत करना, यानी सेशन का प्रारंभ। और सत्रावसान का मतलब होता है कि सेशन को बंद करना, यानी सेशन का समाप्ति, यानी सेशन कब से प्रारंभ किया जाए ये और सेशन कब समाप्त किया जाएगा, इसके बारे में सलाह देता है राज्यपाल को मुख्यमंत्री, ठीक है। और किसका सेशन, विधानमंडल का सेशन, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद मुख्यमंत्री राज्यपाल को किसी भी समय विधानसभा विघटित करने की सिफारिश कर सकता है। ये भी कहने की बात है, हमने पहले भी जिक्र कर चुके हैं कि मुख्यमंत्री चाहे तो किसी भी समय राज्यपाल को मतलब कि ये जो विधानसभा उसको विघटित करने की सलाह दे सकता है, यानी विघटित करने के लिए उसको कह सकता है, ठीक है, सिफारिश कर सकता है।
नेक्स्ट पॉइंट हम लोग क्या देखेंगे, राज्य का जो सीएम होता है, राज्य का सीएम ही राज्य विधानसभा के पटल पे सरकार की नीतियों की घोषणा करता है। यानी राज्य विधानसभा के क्षेत्र में कौन नीति बनाने का काम करते हैं, तो राज्य सरकार जो होते हैं वो राज्य विधानसभा के पटल पे नीतियों का घोषणा कौन करते हैं, तो जो मुख्यमंत्री होते हैं ना वही करते हैं। कहाँ, विधानसभा के पटल पे, अर्थात विधानसभा के क्षेत्र में। ठीक है, तो ये तो हो गया राज्य विधानमंडल के संबंधित कुछ बातें। अब कुछ और पॉइंट है, जैसे बताए थे कि मुख्यमंत्री जो होता है ना वो राज्य में जो योजना बोर्ड होते हैं, योजना बोर्ड के क्या होते हैं, वो योजना बोर्ड के अध्यक्ष होते हैं। उसके बाद एक और पॉइंट बताए थे कि सीएम राज्य सरकार का मुख्य प्रवक्ता होता है। सीएम है जो हमारे राज्य सरकार का क्या होता है, मुख्य प्रवक्ता होता है, अर्थात संचालक होता है। तो इस प्रकार दोस्तों मुख्यमंत्री से जुड़े सारे बातें हमने बता दिया। अब बात रहा कि इसका कार्यकाल पाँच वर्षों का होता है, उम्र क्या होना चाहिए, ये सब सारे चीज़ हमने पिछले वीडियो में हमने बता दी है। ठीक है, राज्य के विधानमंडल में हमने सारे बातें ये बता चुके हैं कि मुख्यमंत्री बनने के लिए क्या-क्या ये वगैरह होना चाहिए। ठीक है, तो उम्मीद है कि इस बात से आप लोग सहमत होंगे कि अब एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, क्योंकि हमने पढ़ा दिया सारे प्रश्न। और अगर ऐसा लगता है कि नहीं इससे जुड़े कुछ और पॉइंट हो सकता है तो आप लोग कमेंट में बताएं कि हाँ ये बात आप नहीं बताया, हो सकता है हमसे छूट गया हो, हम कोई भगवान नहीं है, हम भी इंसान ही है। तो आप लोग देखकर कमेंट में एक बार ज़रूर बताएं कि हाँ सर आपने तो अच्छे से पढ़ा दिए। और इसी तरीके का और वीडियो पाने के लिए क्या करें, हमें कमेंट में बताएं कि हाँ इस टॉपिक में हमें वीडियो चाहिए, क्योंकि आप जो टॉपिक डालेंगे कमेंट में उस टॉपिक पे हम वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। मेरा हंड्रेड परसेंट ये ए, क्या प्रयास रहेगा कि हम उस वीडियो, उस जो टॉपिक पे जो आप कमेंट में डालते हैं उस पे हम वीडियो बनाएं। तो फाइनल दोस्तों आप लोगों के सामने से इजाज़त लेने की वक्त आ गया। अपने छोटे भाइयों को इजाज़त दें ताकि हम फिर से खुशहाल पूर्वक अगले क्लास में उपस्थित हो सकें और आप लोग भी खुशहाल रहेंगे और खुशहाल रहकर खूब पढ़ाई करेंगे। और अगले क्लास में हम लोग सभी मिलकर फिर से एक नए टॉपिक को देखेंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में। तब तक आप लोग क्या करें, खूब जमकर पढ़ाई करें, अपने मंजिल को पाने में जी जान से जुटे रहें। दीजिए इस भाई को इजाज़त। हमारे वीडियो देखने के लिए थैंक यू।